हाय दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग की राम राम जी सभी को। कैसे हैं आप लोग ज़रूर बताना। और अभी हो रहा है साढ़े पाँच का टाइम और इस टाइम ना बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ी है, थोड़ा सा लेट ही कर देती उठने का टाइम। और अभी पाँच बजे उठती थी, थोड़ा साढ़े पाँच कर दिया। और पता नहीं आज मेरा तो थोड़ा गला भी ऐसे कर रहा है, जब अभी परसों व्रत था ना तो उसी दिन से थोड़ा सा गला ख़राब ख़राब सा लग रहा है। और यहाँ पे बस मॉर्निंग में मैंने झाड़ू वगैरह दे दिया है और उसके बाद यहाँ पे मैं आ गई हॉल रूम में सब सफाई कर रही हूँ। तो यहाँ पे पोछा लगाना है, लेकिन यहाँ पे जो सोफ़ा कवर वगैरह में ना यहाँ पे डस्ट वगैरह बैठ जाती है, तो यहाँ पे थोड़ा मैं साफ़ सफाई कर दे रही हूँ ताकि एक बार तो साफ़ ही हो जाएगा। बाकी जब तक बच्चे लोग स्कूल नहीं चले जाते ना तो वो ऐसा ही कर देते हैं। तो आज एक बहन ने हमारे कमेंट किया था कि आखिर सुबह उठो तो वही काम, लेट में उठो तो वही काम। तो मेरी बहन मैं ये बोलना चाहूँगी, काम तो देखो अपन के जीवन में काम तो यही है और ये काम में सुकून रहता भी घर परिवार का अपना काम करने में। लेकिन क्या होता है कि यदि हम सुबह जल्दी उठते हैं, मतलब घर पे सभी कोई सो रहे होते हैं और फिर हम यदि घर में जल्दी उठते हैं और हमारा तो काम होता है, बच्चों को देना हम ही को है, पति को भी देना जो भी है हम ही को है, तो और काम हमारा सबसे पहले काम ही स्टार्ट होता है। तो यदि हम लोग सुबह से उठ जाते हैं तो अपने लिए जो भी टाइम होता है एक आध घंटे का, बहुत ही आराम से टाइम निकाल सकते हैं अपने लिए जो भी है। और क्या होता है कि मतलब जल्दबाजी नहीं रहती है, हड़बड़ाहट जो रहता है ना मॉर्निंग में सभी का बिजी लाइफ होता है और उसी बिजी लाइफ में यदि लेट में उठोगे ना तो मतलब, मतलब इतना हड़बड़ाहट होता है कि क्या बताएं, मतलब लगता है कितना, फिर ऐसा लगता है ना कितना जल्दी सुबह हो गया, कितना जल्दी बच्चों को स्कूल का टाइम हो गया, अभी मेरा खाना नहीं बना, मतलब बहुत ही ज़्यादा जल्दी जल्दबाजी रहती है। तो इसका मतलब ये है कि आप एक डेढ़ घंटे यदि पहले उठोगे, कम से कम एक जितना उठते हो उसे एक घंटे पहले उठोगे ना तो हमारा हर काम बहुत ही आसानी से आराम से हो जाता है और हम अपने लिए भी सुबह का टाइम दे सकते हैं। तो हमें योगा भी करना चाहिए, तो हम अपना योगा का भी टाइम निकाल लेते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए और फिर हम बहुत ही आराम से अपना झाड़ू पोछा का जो काम होता है मॉर्निंग में निपटा लेते हैं। तो फिर हमारा काम बहुत ईजी हो जाता है। फिर अपना क्या है, नाश्ता वगैरह है, नाश्ता चाय बनाए वहीं पे अपना, तो मतलब कुछ चीज़ के लिए बहुत ही हड़बड़ाहट नहीं रहती है। तो ये है।
और आपके मन में जो भी क्वेश्चन हो ना तो ज़रूर आप लोग हमसे पूछिएगा और बताइएगा। और ये रूम ना बिल्कुल साफ़ किया कर दे रही थी, यहाँ तो ज़्यादा नहीं मचता है, मतलब ज़्यादा किचन में और बेडरूम में रहता है, क्योंकि अभी सब कोई यहाँ वहाँ सो रहे हैं ना, और यहाँ पे बेटी बेबी सो रही है, तो बस हो गया। मैंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं है, अभी अपना जो काम है तो हम तो कर ही ले रहे हैं, इसके बाद में ही जो मतलब है तो फिर करेंगे। तो पहले तो मैं गर्म पानी पी लेती हूँ, नहीं तो गला की तो बैंड बजी रहती है। और आप लोग भी ज़रूर मतलब कोशिश करें। और ये है कि इस टाइम पे ठंड है ना, बहुत ज़्यादा मतलब जल्दी उठने की कोशिश ना कीजिएगा, लेकिन जिस टाइम पे आप उठ रहे हो उससे आधा घंटा पहले उठो आप, फिर पौना घंटा पहले उठो, तो मतलब हमारे लिए काम बहुत ही ईज़िली हो जाते हैं। और हमें ये भी नहीं लगता है कि मतलब हम किस चीज़ के लिए लेट हो रहे हैं, क्योंकि सुबह का काम जो भी करना बहना हमें तो ही करना होता है, पति के लिए, बच्चों के लिए, इसीलिए तो हम ही जब लेट चलेंगे तो सब काम लेट में ही होंगे। और यहाँ पे देखिए बात करते करते हमारा झाड़ू पोछा हो चुका है और मुझे रूमों में लाइट जलानी पड़ रही है क्योंकि अंधेला है ना, तो बस हो गया। मैंने क्या क्या किया, पहले झाड़ू लगा दी हूँ, फिर इसके बाद मैं अपना थोड़ा बहुत योगा के लिए टाइम कर निकालती हूँ। इसके बाद ही मैंने सोचा चलो पोछा भी लगा लेती हूँ। अभी सब बच्चे लोग सो भी रहे हैं ना, तो पोछा गीला भी रहेगा तो कोई मतलब पैर नहीं बनाएगा। और जब तक मेरे बच्चे उठेंगे जब तक पोछा वगैरह भी सूख जाता है और पूरा बढ़िया साफ़ सुथरा सा घर हो जाता है। अपने को भी बहुत ही पॉजिटिव फीलिंग आती है, बहुत ही अच्छा लगता है कि सुबह से उठ के मतलब बढ़िया घर साफ़ सुथरा हो गया। और जब मॉर्निंग हमारी अच्छी होती है ना तो पूरा दिन हमारा अच्छा ही होता है। और जब बच्चे उठते हैं सो के, पति भी उठते हैं, उनको भी अच्छी वाली फीलिंग आती है, मतलब साफ़ सुथरा सा घर बढ़िया, मतलब किसको नहीं अच्छा लगेगा भाई, किसको नहीं अच्छा लगेगा। और इसके बाद अभी मैं बस हो गया, यहाँ पे पोछा लगा ली हूँ। और ज़्यादा ठंडी है ना तो मुझे बाहर जाने का बिल्कुल घूमने का मन नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा पोछा वगैरह सब लग चुका है और अभी टाइम हो रहा है साढ़े छः का। और यहाँ पे बस मैंने दरी भी डाल दिया ताकि दरी में डला रहता है तो बढ़िया व्यवस्थित हो जाता है। चलिए मिलते हैं नहाने के बाद आप लोगों से। सो गाइज़ यहाँ अभी हो रहा है टाइम साढ़े सात बजे का और आज बननी है भाजी और मौसम आप देख ही रहे हो कैसा मौसम किया हुआ है। और यहाँ पे मैं नहाने के बाद मैंने नहा के गाउन ही डाल लिया था और स्वेटर पहन लिया था, कान भी बांध लिया था क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ठंड लग रही थी और गलन चालू है ना। तो आज यहाँ पे बढ़िया चूल्हा पे बनाऊंगी मैं भाजी, चना की भाजी। अम्मा जी ने भेजा है और अम्मा जी वो भी जानती हैं कि मुझसे काटते नहीं आता, यहाँ हासिल फासिल वगैरह नहीं रहती, चाकू से सब्जी वगैरह कटता है तो भाजी वाजी तो नहीं हो पाती है।
सेकेंगे ठंड लग रही इधर आ जाओ इधर आ जाओ ना इधर आ जाओ। और यहाँ पे देखिए चूल्हा पे कितनी बढ़िया से आग जल रही है और आजकल तो वैसे भी चूल्हा में खाना बनाना किसको नहीं अच्छा लगता है, क्योंकि आजकल कोई भी कहीं जाता है ना, आजकल लेडीज तो सबसे पहले रसोई में घुसती हैं, क्योंकि वहाँ पे कम से कम खाना भी बनता है और हाथ सेकने को भी मिलता है, बड़ा अच्छा लगता है। और यहाँ पे बस पता नहीं थोड़ी लकड़ी चिमरी चिमरी सी थी ना तो थोड़ा मतलब हो रहा था तो ये जो गद्दा था ना तो इसका जो कॉटन होता है तो उसको रख लिए थे जिसमें आग भरने के काम में आ रहा है, बहुत ही बढ़िया है। और चलिए फिर आगे थोड़ा चूल्हा में अच्छी तरह से टूट जाए और फिर इसके बाद हम कढ़ाई चढ़ा देंगे। और मैंने सब पहले से ही ला कर रख लिया और एक बाल्टी पानी हमने छत में ही भर लिया था जब सूर्य देवता जी को जल दिए थे। और देख सकते हैं मौसम कितना कोहरा कोहरा सा बिल्कुल है। और यहाँ पे बेटा ने वीडियो बनाया है तो यहाँ पे देख सकते हैं बेटा कैसे वीडियो बना रहा है। बच्चे ना, बच्चे बड़े मुश्किल से वीडियो को बनाते हैं, सच में बहुत ही आनाकानी करते हैं। और यहाँ पे कढ़ाई पे मैं तेल डाल के लेके आई थी क्योंकि सामान ना छत में बार बार आना लाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो चलिए फिर बने रहिएगा हमारे वीडियो पे और देखिए हमारे ये बन रही है चना के साग कैसे बनाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई मैंने चढ़ा दिया और ये बहुत ही पुरानी कढ़ाई अभी की नहीं है, ये बीस तीस सालों के, तीसों सालों की ये है कढ़ाई। ये पहले से ही थी, जब अम्मा के हमें आई थी तो अम्मा जी कहीं ये पहली कढ़ाई थी, पहले से ही थी, लेकिन मेरे हाथ में आके ये लग गई है बिल्कुल। तो यहाँ पे हमने बड़ी निकाल लिया है जो कोहड़ वाली बड़ी होती है और यहाँ पे मेथी मिर्चा बढ़िया मतलब मेथी यहाँ पे वो डाला है लहसुन ना तो दो दो पोथी डाला है यहाँ पे हो चुकी। तो हमने डाल दिया यहाँ पे चावल। वैसे मैं इसकी रेसिपी मैंने शेयर कर दिया है तो आप अगले वीडियो पे भी देख लीजिएगा। और ये चना की देखें भाजी है तब उसको हमने डाल दिया है। तो इसको अच्छी तरह से हम भून लेंगे। भूनने जित जितना इसको भूनते हैं ना तो स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। बहुत लोग भून के सॉरी पीस के भाजी बनाते हैं, हम लोग पीस के नहीं बनाते, हम लोग को इसी भाजी में स्वाद रहती है। अपना अपना खाने का तरीका हो जाता है, बट आप लोग ट्राई ज़रूर करना, आप लोगों ने ऐसा नहीं बनाया होगा तो। तो ये जब भून जाएगी ना तो इसमें तो हल्दी पड़ती नहीं, मसाला पड़ता नहीं है, बस हो गया बस तेल मसाले, तेल मसाले मतलब लहसुन वगैरह जो होती गरम मसाले नहीं, इन्हीं का तो खेल है इस पर। और ये भुन चुकी है हमारी भाजी। तो चलिए फिर अब इसमें हम थोड़ा सा और भूनेंगे ताकि भाजी मतलब थोड़ा थोड़ा करके हमने डाला है ताकि भाजी, जब भाजी हमारी बफ जाती है ना तो बिल्कुल बहुत ही कम हो जाती है। और यहाँ पे बड़ी जो हमने ये देखिए रखा था ना सरा के तो इसको भी अब हम डाल दे रहे हैं। और यहाँ पे चार बड़ी हमने भुना हुआ था और ये भुनी बड़ी वैसे भी खाने में अच्छी लगती है। और ये देखिए कंडे वगैरह यहीं पे साइड में रखे हुए हैं।
जितना तुम।
और चलिए यहाँ पे हमने पानी डाल दिया है। तो देखिए भाजी जितना था ना उसका डबल पानी डाले हैं, अधिक रही भाजी थी तो पानी हमने डाल दिया है और ये पकती है, इसको पौना घंटा पकने में लग जाता है। और चलिए फिर ये देखिए हमारी भाजी पक गई है। यहाँ पे भाजी पक गई है ना तो ये पौना घंटे बाद का वीडियो मैंने ढक दिया था और ढक ढक के देख रही थी। और यहाँ पे ये देखिए भाजी में हमने आटा लगा दिया है। आटा लगाने का मतलब आटा लगाते हैं तभी ये भाजी हमारी बहुत ही अच्छे से बिथ जाती है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मतलब अब धीरे धीरे बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, यहाँ पे बच्चे तैयार हो गए हैं, बेटा भी तो तैयार नहीं हुआ, वो खा रहा है। और अब यहाँ पे मेरा देखिए चावल भी यहीं पे बन गया और यहाँ पे बना रही हूँ रोटियाँ। और बस अब मुझे गर्मी टाइप की लग रही थी क्योंकि बहुत देर से मैं बैठी थी कुछ और धूप भी थोड़ी निकल आई थी। तो रोटियाँ बन रही हैं, टमाटर भी हमने भून लिया है क्योंकि मुझे भाजी के साथ ना टमाटर बड़ा मज़ा आता है खाने में। और ये देखिए सूर्य जी दर्शन दे दिए हैं। और चलिए फिर हमारी रोटियाँ भी बनकर तैयार हो गई हैं। तो आज का हमारा पूरा खाना बना है चूल्हे में, हमारी देसी रसोई में। और बस हमारा भाजी, चावल, रोटी बन चुका है। और चलिए फिर बच्चे भी यही टिफ़िन में ले जाने वाले हैं, आज बहुत ही एक्साइटेड हैं भाजी रोटी ले जाने के लिए। <laughs> तो ये देखिए ये रही हमारी थाली, सब कोई खाना खा चुके हैं, बच्चे लोग भी स्कूल जा चुके हैं, पति देव जी भी चले गए हैं ऑफिस। और ये रही हमारी थाली। तो यहाँ पे देखिए मैंने सेमी का अचार डाला हुआ था, रोटियाँ, चावल, भाजी। तो आपको कैसा लगा आज का हमारा ब्लॉग ज़रूर बताइएगा, आपको पसंद आए तो ज़रूर एक लाइक करना और।